नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Preposition से objective questions लिए हैं जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहले विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें आपको the calculator is blank on the table, तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑन हो जाएगा। मतलब कि जो कैलकुलेटर है कि मेज के ऊपर है, जब किसी के ऊपर हो, ऊपर हो और टच हो, मतलब किसी के ऊपर हो और टच हो, तो इसके पहले जो Preposition होता है ये ऑन होता है। तो हमेशा याद रखें किसी के ऊपर, जैसे ये टेबल है तो टेबल के ऊपर जो कैलकुलेटर है ये टच में है, तो इसमें आएगा हमेशा ऑन। तो ये पॉइंट आप याद रखें। तो अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर जो टू है, इसमें दिया है he was angry blank me. जब कोई एंग्री है मतलब कि नाराज़ है किसी से, मतलब इसमें जो दिया है मी मतलब मुझसे, तो इसका जो है हमेशा आपको फिक्स Preposition याद रखना है। तो एंग्री के बाद हमेशा जो है विद आता है, तो he was angry with me मतलब वह मुझसे नाराज़ था। तो इसका जो है ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number three, that man is found guilty blank theft. तो इसमें आप हमेशा याद रखें जो फाउंड, फाउंड के बाद हमेशा Preposition जो है ऑफ चलता है, तो ये फिक्स याद रखें, फाउंड के बाद हमेशा जो है ये ऑफ चलता है। इसका मतलब हो जाएगा वह आदमी चोरी का दोषी पाया जाता है। तो इसका जो है ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number four, your teacher is not satisfied your study. तो सेटिस्फाइड के बाद जो आता है Preposition ये फिक्स है, तो इसके बाद जो है विद आता है। तो ये पॉइंट आप याद रखें, मतलब जो है आपका शिक्षक जो है आपके अध्ययन से संतुष्ट नहीं है, इसका मतलब हो जाएगा। तो सेटिस्फाई के बाद जो हमेशा विद आता है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो है क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें दिया है he should take care blank his health. तो केयर के बाद हमेशा ऑफ आता है, तो ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा उसे अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, मुकेश ट्रेवल्ड ब्लैंक ट्रेन। तो ट्रेवल्ड के बाद हमेशा ट्रेवल्ड बाय ट्रेन, मतलब कि जो है इसका मतलब हो जाएगा मुकेश ने ट्रेन से यात्रा की। तो इसका जो है हमेशा बाई आता है। यहाँ पे ट्रेन की जगह अगर बस होता तब भी यहाँ पे बाई है, अगर यहाँ पे ट्रेन की जगह कुछ भी बस होता, कार होता, तब भी मतलब जिससे यात्रा की तो उसके लिए हमेशा बाई लगाते हैं, तो बी बाई, इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, she jumped blank the well. तो मतलब जो कुआँ है इसमें उसने मतलब कि छलांग लगा दी, ठीक है, मतलब वह कुएँ में कूद गई। तो इसका हो जाएगा कि जब कोई किसी के अंदर हो, अंदर भी जाए और मोशन में भी है, तो कुएँ में जब कूदेगी वो तो गति में भी जाएगी, मतलब नीचे एकदम नीचे तरफ जाएगी, और किसी के अंदर भी जाएगी, मतलब कुएँ में अंदर भी जाएगी। तो इसके लिए हमेशा इनटू लगाते हैं, तो ऑप्शन जो है ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो दिया है, you must beware beware blank tigers. तो इसका जो आंसर हो जाएगा, जो क्वेश्चन नंबर एट है इसका हो जाएगा बिवेयर ऑफ। बिवेयर ऑफ का मतलब हो जाएगा आपको जो है बाघों से मतलब टाइगर से सावधान रहना चाहिए, सावधान के लिए होता है बिवेयर ऑफ। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, इसमें है he quarrelled blank my brother. तो इसका जो आंसर हो जाएगा विद। यहाँ पे क्वेरल्ड के बाद हमेशा जो है ये विद आता है, उसने मेरे भाई से झगड़ा किया। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, the thieves broke blank his house. तो ब्रोक के बाद हमेशा होता है इनटू, तो ब्रोक इनटू हिज हाउस मतलब चोरों ने उसके घर को तोड़ दिया। अगला जो क्वेश्चन है question number eleven, R K Thakur is senior blank me. तो सीनियर के बाद हमेशा, सीनियर के बाद हमेशा टू आता है, सीनियर जूनियर इन्फीरियर के बाद हमेशा जो है टू आता है प्रीपोजिशन, तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, Meena is satisfied blank her husband. तो अभी मैंने बताया जो सेटिस्फाइड है उसके बाद हमेशा आता है विद, ये फिक्स प्रीपोजिशन है, तो आपको इसको याद रखना है। तो इसका जो आंसर है, तो जो मीना है अपने पति से संतुष्ट है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, इसमें हिज वाइफ डेड, जो डाइड है, डाइड ब्लैंक कैंसर। तो डाइड के बाद हमेशा ऑफ आता है, जब कोई किसी बीमारी से मर जाता है तो डाइड के बाद हमेशा आता है ऑफ, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, my father is acquainted blank him. तो अक्वाइंट जो अक्वाइंटेड है, अक्वाइंटेड के बाद हमेशा जो आता है ये क्या आता है, तो अक्वाइंटेड के बाद जो हमेशा आता है ये विद आता है, तो ऑप्शन जो है बी करेक्ट हो जाएगा, अक्वाइंटेड विद हिम। तो इसका मतलब हो जाएगा मेरे पिता उनसे परिचित हैं। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो फिफ्टीन दिया है, ही प्रेफर्स टी टू, यहाँ पे कॉफ़ी हो जाएगा, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो आप इसको याद रखें, प्रेफर जो है, प्रेफर, प्रेफर के बाद हमेशा जो है ये टू आता है, तो ये पॉइंट आप याद रखें, ये फिक्स प्रीपोजिशन है, तो आप इसको मत भूलिएगा कभी भी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है I am found, I am fond of होता है, फॉन्ड ऑफ म्यूजिक मतलब मुझे संगीत का शौक है, तो फॉन्ड ऑफ म्यूजिक, तो आप ये फिक्स प्रीपोजिशन है, आप इसको याद रखना। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवनटीन है, my wife has been suffering from fever for two days. तो सफरिंग के बाद हमेशा फ्रॉम आता है, तो ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। जो मेरी पत्नी है दो दिनों से बुखार से पीड़ित है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, the teacher congratulated blank her success. तो कॉन्ग्रेचुलेटेड ऑन हर सक्सेस, तो ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nineteen, Gandhi ji was born in, in eighteen ninety, eighteen sixty nine, तो ऑप्शन जो है बी करेक्ट हो जाएगा इसका। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty, the aeroplane was flying blank the clouds.
तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये एबव हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। जब किसी चीज़ के ऊपर उड़ रहा हो, टच में ना हो, तो ये होता हो काफ़ी एरिया कवर करता हो, तो उसके पहले लगाते हैं एबव। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty one, the police inspector inquired blank the case. तो इसका मतलब हो जाएगा, तो इसमें जो प्रीपोजिशन होगी इंक्वायर इनटू हो जाएगा। यहाँ पे इंक्वायर इनटू मतलब होता है पुलिस इंस्पेक्टर ने मामले की पूछ, मामले में पूछताछ की, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, जो इसमें दिया है his beloved prevented him, तो प्रिवेंटेड जो वर्ड है इसके बाद जो स्पेलिंग है, इसके बाद जो प्रीपोजिशन है ये फ्रॉम आता है, प्रिवेंटेड फ्रॉम होता है हमेशा, तो इसका मतलब हो जाएगा उनके प्रिय, मतलब उनके प्रिय ने उन्हें वहाँ जाने से रोका, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है the car is running blank seventy kilometres an hour, तो इसका जो है ऑप्शन जो है डी करेक्ट, जो डी करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा at, at seventy kilometres an hour. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो ट्वेंटी फोर है, तो इसका हो जाएगा he complained blank his classmate, तो इसका जो आंसर हो जाएगा मतलब किसी के विरुद्ध मतलब कि कंप्लेन की है, तो इसका जो है अगेंस्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty five, distributed these apple blank the children. जब किसी में मतलब कि दो से अधिक लोगों में जब बांटा जाता है तो वहाँ पे आपको लगाना है अमंग, तो ऑप्शन जो है जो है सी करेक्ट हो जाएगा। जब दो लोगों में बांटा जाए तो हो जाएगा बिटवीन, तो यहाँ पे जो है यहाँ पे काफ़ी लोग हैं, चिल्ड्रन मतलब कई कई बच्चे, तो हो जाएगा ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा अमंग। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, इसमें दिया है he aimed his pistol blank the criminal, तो इसमें जो है एट आ जाएगा, तो ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका जो मतलब हो जाएगा उसने अपराधी पर अपनी पिस्तौल का निशाना बनाया। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है what is the time blank your watch question mark, तो इसका जो आंसर हो जाएगा what is the time Y, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वाई और वॉच, तो ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty eight, my neighbour is jealous blank me, तो जेलस के बाद हमेशा ऑफ आता है, जेलस ऑफ मी मतलब इसका हो जाएगा जो मेरे पड़ोसी को मुझसे जलन होती है, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty nine, his teacher ordered him to write blank ink, तो इसका जो है इन हो जाएगा, ऑप्शन जो है यहाँ पे इन कर लीजिए, ऑप्शन जो है सी करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा उनके शिक्षक ने उन्हें स्याही से लिखने का आदेश दिया, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टी है, the dog sprang blank the table, इसका जो हो जाएगा ऑप्शन जो है अपॉन हो जाएगा, ऑप्शन जो है डी करेक्ट हो जाएगा, अपॉन द टेबल मतलब कि कुत्ता मेज पर उछला, इसका मतलब हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। अगर चैनल पर पहले विजिट करें चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।